लिवर हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग होता है। इस गंभीर रोग की शिकार है और युवाओं में इसका खत्रा सबसे अधिक बढ़ रहा है। लिवर की बीमारी कई प्रकार की होती है, खराब लिवर के लक्षन, रोग की स्टेज और गंभीरता के आधार पर अलग हो सकते हैं। शुरुवाती लक्षन में लिवर बड़ा हो जाता है या उसमें सूजन आ जाती है। यदि सूजन जारी रहती है तो इसकी क्षती हो सकती है। लिवर खराब की पहचान खाने का मन नहीं होना या भूख कम लगना, हैपिटाइटिस और सिरोसिस में आम है, ये लक्षन अंजाने में वजन घटाने, कमजोरी और कुपोशन का कारण भी बन सकता है। उपरी दाएं पेट में हलका या गंभीर दर्द हो सकता है। ये कभी भी आता और जाता है और पेट में सूजन या परिपूर्णता की भावना के साथ भी हो सकता है। लिवर की बीमारी के सामान में शुरुवाती लक्षण मतली और पेट खराब होना है लेकिन जैसे जैसे आपके लिवर की विशाक्त पदार्थों को खत्म करने की क्षमता कम होती है आपके पाचन संकट में वृद्ध होने की संभावना बढ़ जाएगी निरंतर मतली शरीर में अतिरिक्त अपशिष्ट उत्पादों की प्रतिक्रिया है और असपश्टी कृत उल्टी अक्सर यकृत की समस्याओं से जुड़ी होती है लिवर पोशक तत्म के चयापचय और पित्त के उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जो वसा को पचाने में मदद करता है जब लिवर एक शतिग्रस्थ हो जाता है या ठीक से काम नहीं कर रहा होता है तो यह पोशक तत्मों को संसाधित करने और अवशोशित करने की शरीर की क्षमता को प्रभावित कर सकता है जिससे वजन कम होता है ठका हुआ या कमजोर महसूस करना हेपेटाइटिस, सिरोसिस, फैटी लिवर रोग और लिवर कैंसर सहित यक्रित के कई रोगों में आम है ठकान लिवर की बीमारी का सबसे आम लक्षन हो सकता है और अक्सर इसे अंदेखा कर दिया जाता है त्वचा और आँखों का पीला होना रक्त में बिली रुबिन के निर्मान के कारण होता है यह गहरे रंग का मूत्र, पीला मल और खुजली की समस्या उत्पन्न कर सकता है यदि आप अपनी बॉडी में उपर दिये गए कोई भी लक्षन महसूस कर रहे हैं तो तुरंद डॉक्टर को दिखाएं यदि आपको पेट में दर्द है जो इतना गंभीर है कि आप स्थिर नहीं रह सकते तो ततकाल अपना इलाज कराएं